Hello dear student, welcome my YouTube channel Cheman biology में आपका स्वागत है। यदि आप पढ़ना चाहते हो पूर्ण सहलग्नता Complete Linkage के बारे में तो वीडियो पर बने रहिए, क्योंकि यहाँ एग्जाम की दृष्टि से बहुत महत्वपूर्ण है। ठीक है, आज हम पढ़ेंगे Complete Linkage जिसे बोलते हैं पूर्ण सहलग्नता। सहलग्नता जो है दो प्रकार के होते हैं, एक होते हैं पूर्ण सहलग्नता और दूसरा होती है अपूर्ण सहलग्नता। पूर्ण सहलग्नता अंग्रेजी में Complete Linkage और अपूर्ण को इनकम्प्लीट लिंकेज कहते हैं। तो Complete Linkage किसे कहते हैं, पूर्ण सहलग्नता किसे कहते हैं, है ना। पूर्ण सहलग्नता जो है, है ना, दो या दो से अधिक लक्षणों की वंशागतिकी क्या होती है, एक साथ होती हैं, है ना, तथा वो दोनों जो हैं दो या दो से अधिक जो लक्षण है वो साथ साथ रहना पसंद करते हैं, है ना, मतलब साथ साथ रहना चाहते हैं, उसे कहेंगे पूर्ण सहलग्नता जो है। पूर्ण सहलग्नता जो है बहुत कम होती है, जिस और ऐसा कौन सा कारण होगा कम होने का, क्योंकि ये जो है ऐसी सहलग्नता जो किसी भी जीन्स के कॉम्बिनेशन में पृथक नहीं होने के कारण होते हैं, मतलब उनके जो कॉम्बिनेशन जो होते हैं ना वो पृथक नहीं होते हैं, वो एक पीढ़ी से दूसरी पीढ़ी में चले जाते हैं। ठीक है, <coughs> तो टी एच मॉर्गन ने देखा, टी एच मॉर्गन एक साइंटिस्ट, साइंटिस्ट हैं, है ना, टी एच मॉर्गन, ठीक है, उन्होंने दो मक्खियों के लिया, ठीक है, उस मक्खी को क्या बोलेंगे, इसका साइंटिफिक नाम क्या है, Drosophila, Drosophila melanogaster, melanogaster, Drosophila melanogaster है, जिसे फ्रूट फ्लाई के नाम से जानते हैं, मतलब ये फल में रहते हैं, है ना, ये जो क्या कहाँ रहते हैं, फल में। ड्रोसोफिला मेलानोगेस्टर जो है, ड्रोसोफिला मेलानोगेस्टर जो है टी एच मॉर्गन ने लिया, एक लिया इस मक्खी को कि capital B capital D, capital B capital B, मतलब ये कौन से कलर के हैं, ग्रे कलर, मटमैला कलर का लिया, जो कि इनके ऊपर डोमिनेंट था, स्मॉल बी स्मॉल बी ऊपर क्या था, प्रभावी था, डोमिनेंट था, जिसको हम लेंगे ब्लैक से, है ना, स्मॉल बी रिसेसिव फॉर्म। उसके बाद वेस्टिजियल विंग, वेस्टिजियल मतलब होते हैं अवशेषी विंग, मतलब उस मक्खी में पंख तो था लेकिन वो क्या नहीं कर पाते थे, उड़ नहीं पाते थे, है ना, तो उसके बोलेंगे, उसको बोलेंगे अवशेषी विंग। जैसे कि मानव शरीर में कौन से हैं अवशेषी अंग, जैसे कि ये कान है, है ना, कान, पिन्ना, पिन्ना जो है हमारे लिए क्या है, अवशेषी अंग है। हाँ, और उसके बाद और बाल, जो कान पे पर जो बाल हैं वो जो है क्या, अवशेषी अंग। जैसे मनुष्य के अंदर जो मतलब रीढ़ की हड्डी है ना, तो रीढ़ की हड्डी पे क्या होता है, लास्ट वाला जो पोर्शन होता है अपेंडिक्स, आज वो अवशेषी, अवशेषी के रूप में है, है ना। पहले जो आदि मानव टाइम था तो वो भोजन पचाने में सहायता करते थे अपेंडिक्स जो है। अब किसी कारण, किन्हीं कारणों से अब बड़े हो जाते हैं तो उसको ऑपरेशन करके निकाल दिया जाता है, ठीक है, वो है अवशेषी अंग। तो टी एच मॉर्गन ने दो प, दो मक्खी को लिया, है ना, वो जो थे वो ग्रे और वेस्टिजियल विंग था और दूसरा ब्लैक और लॉन्ग विंग्स, मतलब ये लॉन्ग विंग्स है ना, कैपिटल we ये डोमिनेंट था, किसके ऊपर, स्मॉल we के ऊपर प्रभावी था, ठीक है। लॉन्ग विंग्स मतलब ये उड़ सकते थे, लंबा पंख था, है ना, इसी कारण। अब एक ले लेते हैं हम लोग मेल और दूसरा ले लेते हैं फीमेल, ठीक है। अब उन दोनों के बीच क्या कराते हैं, क्रॉस कराते हैं। तो ये कैपिटल वी यहाँ आया और स्मॉल we यहाँ। एफ वन जनरेशन की बात हो रही है, हाइब्रिड की बात हो रही है ना। तो दोनों के बीच <clears throat> क्रॉस कराए, शादी हुआ, तो उसके आने वाला संतान कैसे पैदा हुए, कैपिटल बी स्मॉल बी यहाँ से और स्मॉल बी और कैपिटल बी यहाँ आया। इस प्रकार हम देखते हैं कि उनके जो संतान हैं कैपिटल बी इसके ऊपर प्रभावी है, मतलब क्या आ जाएगा, ग्रे, ठीक। स्मॉल बी और कैपिटल बी, तो कैपिटल बी इसके ऊपर प्रभावी आ जाए तो क्या आ जाएगा, लॉन्ग विंग्स, है ना, लंबा पंख, पंख जो है आ जाएगा। मतलब जो ड्रोसोफिला है वो क्या करने लगेंगे, उड़ने लगेंगे, क्योंकि उसके पास लॉन्ग विंग है, ठीक है। जो उनके आने वाला संतान ग्रे मटमैला कलर और लंबा पंख वाला आ जाएगा, ठीक है। तो हाँ, उसके बाद उन्होंने क्या किए टी एच मॉर्गन ने, कि उन्होंने स्मॉल बी स्मॉल बी और स्मॉल we और स्मॉल we small we वाले जो ड्रोसोफिला था, है ना, ग्रे और लॉन्ग विंग के साथ क्या कराए, क्रॉस कराए। तो स्मॉल बी स्मॉल बी कौन से क्या थे वो, स्मॉल बी स्मॉल जी है ब्लैक थे, शरीर का रंग क्या था, ब्लैक। और जो है ना स्मॉल बी स्मॉल बी है, स्मॉल बी स्मॉल बी, हाँ यहाँ पास है ना, तो ये क्या थे, वेस्टिजियल, वेस्टिजियल विंग, मतलब ये शरीर का रंग काला तो था और है ना, लेकिन वो क्या नहीं कर पाते थे, उड़ नहीं पाते थे, क्योंकि ये क्या है, वेस्टिजियल है, अवशोषी अंग, अवशोषी जो उसके पंख जो थे अवशेषी थे, है ना। उनके बीच, अब इन दोनों के बीच जब शादी कराए, है ना, तो उसके आने वाला संतान, है ना, एफ वन पीढ़ी में कैसे पैदा हुए, देखो capital B capital capital B small V यहाँ पास, ठीक है, और यहाँ से क्या आ जाएंगे, स्मॉल we और स्मॉल we, मतलब मैं इसको बना सकता हूँ ऐसे, ठीक। दूसरा स्मॉल we यहाँ पास और कैपिटल वी यहाँ, ठीक, और एक यहाँ से आ जाएगा फिर स्मॉल बी और स्मॉल we, ठीक है। तो उसके आने वाला संतान कैसे था, देखो ये कैपिटल बी है ना, तो ये क्या हो जाएंगे, ग्रे कलर हो जाएंगे, जो सेम पेरेंट के समान है। और जो है ना क्या आए थे स्मॉल भी और स्मॉल भी, ये क्या हो जाएंगे, वेस्टिजियल हो जाएंगे। दोनों, दोनों क्या है, शॉर्ट है ना, स्मॉल भी स्मॉल, तो वेस्टिजियल, वेस्टिजियल विंग अवशेषी अंग वाला प्राप्त होंगे, ठीक है। इसमें क्या प्राप्त होंगे, small V small V black, शरीर का रंग क्या हो जाएंगे, ब्लैक, और कैपिटल वी स्मॉल we, तो ये क्या हो जाएंगे, कैपिटल वी है तो डोमिनेंट है, तो किसके समान हो जाएंगे, लॉन्ग विंग के समान हो जाएंगे। मतलब इसके पास क्या रहेंगे, पंख रहेंगे, लंबा पंख, तो आसानी से ये उड़ जाएगा, ठीक है, ऐसा है, ठीक। अब ये जो ड्रोसोफिला है, मतलब टी एच मॉर्गन ने क्या निकाला कि दो या पढ़े क्या थे इसकी परिभाषा में, दो या दो से अधिक लक्षणों के साथ साथ वंशागत होते हैं, है ना। मतलब जो पेरेंट हैं ग्रे कलर और वेस्टिजियल, यहाँ पर देखो ग्रे और वेस्टिजियल, जो पेरेंट है वो बच्चों में दो या पहला पीढ़ी दूसरा पीढ़ी है ना, साथ साथ गए ना, इसीलिए क्या बोलते हैं इसको, पूर्ण सहलग्नता जो है। इसी प्रकार इसको भी देख लो, है ना, black colour black colour, long wings long wings, मतलब जो पेरेंट हैं वो संतान में पूरा का पूरा गए, मतलब इसको क्या बोल सकते हैं हम लोग, हंड्रेड परसेंट सहलग्नता, लिंकेज गए, है ना, ठीक है। अगर वीडियो अच्छी लगे तो बिल्कुल सब्सक्राइब करना ना भूलिए, है ना, क्योंकि ये बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है और ऐसे ही बहुत सारा और वीडियो आने वाला है जो बहुत सा इम्पोर्टेंट देखने को मिलेगा, है ना, ठीक है। तो थैंक यू। याद रखना दोस्तों, इसमें ना Crossing over जीरो परसेंट होते हैं कि इसमें पूर्ण सहलग्नता में, लेकिन अभी हम लोग क्या पढ़ेंगे, अपूर्ण सहलग्नता, उसमें Crossing over देखने को मिलेगा, ठीक है। इसीलिए इसको क्या बोलेंगे, हंड्रेड परसेंट लिंकेज है, इस crossing over zero percent crossing over नहीं होता, इसीलिए इसको जो पू-, मतलब आया रिजल्ट है वो पूर्ण सहलग्नता है। ड्रोसोफिला में पूर्ण सहलग्नता आते हैं, ठीक है। Thank you. अब पढ़ेंगे Crossing over. Crossing over क्या होता है कि, है ना, क्रॉसिंग, Crossing over, इसको हिंदी में जीनवन में बोलते हैं, ठीक है। इससे पहले क्या होता है, Crossing over के पहले जो है जाइगोटिन स्टेज में, जाइगोटिन स्टेज है ना, देखो अर्धसूत्री विभाजन सेकंड है ना, अर्धसूत्री, अ, सॉरी अर्धसूत्री विभाजन फर्स्ट में प्रोफेज फर्स्ट की, प्रोफेज फर्स्ट और मियोसिस लिख देता हूँ फर्स्ट, मियोसिस फर्स्ट है, प्रोफेज फर्स्ट में है ना, आ, पांच फेज होते हैं प्रोफेज के अंतर्गत, पांच फेज, लेप्टोटीन, जाइगोटिन, पैकेटिन, डिप्लोटीन और डाइकाइनेसिस। तो जाइगोटिन स्टेज में होता क्या है कि जो क्रोमोसोम होते हैं, है ना, क्रोमोसोम होते हैं वो क्या होते हैं, साथ साथ आके जुड़ जाते हैं, मतलब सिनेप्सिस होते हैं। क्या होते हैं, सिनेप्सिस।
ठीक, सिनेप्सिस क्रिया होती है, ठीक है, जिसमें जीरो जीरो दशमलव तीन परसेंट डुप्लीकेशन होते हैं। वैसे सिंथेसिस फेस में सबसे ज़्यादा होते हैं, जिसको एस फेस बोलते हैं। जी वन के बाद एस फेस आता है, उसके बाद जी टू फेस आते हैं। तो एस फेस में द्विगुणन होते हैं, साथ में कुछ परसेंट जीरो दशमलव तीन परसेंट जाइगोटिन स्टेज में भी देखने को मिलता है, ठीक है। उसके बाद क्या होता है, जाइगोटिन के बाद लेप्टोटिन, जाइगोटिन, उसके बाद क्या आता है, पैकेटिन स्तर। तो पैकेटिन में Crossing over होता है, याद रखना, इसको पूछा गया है। जाइगोटिन में होगा, सिनेप्टोनिमल कॉम्प्लेक्स का भी निर्माण होगा और सिनेप्सिस की क्रिया होगा, ठीक है, जाइगोटिन स्टेज में ना, इसको भी पूछा गया है। उसके बाद Crossing over जीन विनिमय किसे कहते हैं? Crossing over जो है मतलब जीन विनिमय जो है वह भौतिक क्रिया जिसमें समजात गुणसूत्र, ये एक दूसरे के समजात हैं, ये एक दूसरे के समजात हैं, इसको बोल, बोलेंगे पैटर्नल, क्या बोलेंगे, पैटर्नल क्रोमोसोम, और इसको क्या बोलेंगे, मैटरनल क्रोमोसोम। ये पितृ के समान, ये मातृ के समान, ठीक है। तो इसको हम दर्शा देते हैं, आप कोई भी स्पेलिंग से आप शो कर सकते हो, जिसको मैं कर रहा हूँ capital A capital B capital A capital A capital B small A small B से कर रहा हूँ, ठीक है। तो इसी में पूरा परिभाषा छुपा हुआ है, कैसे Crossing over जो है जीन विनिमय जो है, है ना, वह भौतिक क्रिया जिसमें दो समजात गुणसूत्र के बीच नॉन सिस्टर क्रोमेटिड, ये एक दूसरे के सिस्टर हैं, ये एक दूसरे के सिस्टर हैं, लेकिन ये एक दूसरे के क्या है, नॉन सिस्टर, याद रखना है। नॉन सिस्टर क्रोमेटिड के बीच खंडों का आदान प्रदान, भागों या फिर खंडों का आदान प्रदान होना जीन विनिमय, जीन विनिमय या Crossing over कहलाता है, ठीक है। तो यही इसकी परिभाषा जो है। अब देखते हैं कि Crossing over कैसे होते हैं। देखो कैपिटल ए यहाँ पास, कैपिटल बी यहाँ पास, ठीक है। इसमें तो Crossing over नहीं होगा, इसलिए स्मॉल ए और स्मॉल बी ये दोनों पैटर्नल और मैटरनल में नहीं होगा, लेकिन दो खंडों के बीच, इन दोनों के बीच ये चार क्रोमेटिड है ना, एक दो तीन चार क्रोमेटिड हैं, तो इसमें से दो, दो नॉन सिस्टर क्रोमेटिड हैं, उन्हीं के बीच क्या होगा, Crossing over होगा, ठीक है। तो ये देखो ये क्या है, कैपिटल ए और ये क्या है, स्मॉल ए, है ना। और उसके बाद क्या होता है कि सेकंड स्टेज में कि उन क्रोमेटिड का क्या होता है, छोटे से खंडों का आदान प्रदान होगा तो टूट जाता है, ठीक है। इसके बीच क्या बन जाता है, फ्रेगमेंट, ठीक है। तो ये हो गया कैपिटल बी और ये हो गया स्मॉल ए, ठीक है, टूट गया। उसके बाद इसमें तो कुछ नहीं हो रहा है तो कैपिटल ए कैपिटल बी, इसमें भी कुछ नहीं हो रहा है, इस स्मॉल ए स्मॉल बी। अब देखो ये जो खंड है ना वो इसमें जाकर जुड़ जाएगा, है ना, और ये जो खंड है इसमें जाकर जुड़ जाएगा, तो ये हो जाएगा, इसमें तो कुछ नहीं हुआ Crossing over, तो कैपिटल ए, हाँ अब ये भाग इसमें चला गया, मतलब कुछ भाग इसमें टूटकर इसमें चला गया, तो ये क्या हो जाएगा स्मॉल ए, और इसका भाग इसमें चले गया तो ये हो जाएगा कैपिटल बी। इस प्रकार से क्या होता है, Crossing over होता है।
ठीक है, वीडियो समझ आया तो बिल्कुल लाइक करना ना भूलिए। ठीक है, इसे बोलते हैं Crossing over और ये एग्जाम में पूछा गया है Crossing over क्या है ऐसे करके। ठीक है, इसके बाद आपको देखने को मिलेगा कि है ना, जो Crossing over के बाद पैकेटिन, पैकेटिन स्टेज में, उसके बाद ना डाइकाइनेसिस है ना, डाइकाइनेसिस में आपको देखने को मिलेगा, हाँ, डिप्लो, पैकेटिन स्टेज के बाद डिप्लोटिन अवस्था। तो डिप्लोटिन अवस्था में आप लोगों को देखने को मिलेगा टर्मिनलाइजेशन, जिसको बोलते हैं हिंदी में उपांति भवन जो है। यही Crossing over के बाद आपको टर्मिनलाइजेशन देखने को मिलेगा, जो कि मैं ग्यारहवीं के बोला था ना कि ग्यारहवीं आधार है ऐसे करके, तो वहाँ सेल डिवीजन में इसको मैं कल ही इसको अपलोड करने वाला हूँ, तो एक बार बिल्कुल इसको देख लेना। ठीक है, उसके बाद आते हैं Crossing over के महत्व, इनकी वजह से क्या-क्या महत्व हो सकती है। बहुत ही अच्छा मतलब जो होने वाली जो प्रोसेस है Crossing over जो है बहुत ही अच्छे प्रोसेस है। इसके मतलब इसके होने की वजह से ही जियो में क्या आती है, विभिन्नता आती है, नए कॉम्बिनेशन बनते हैं, तो ठीक है। दूसरा, यहाँ जैव के विकास की क्रिया को क्या गतिशीलता को प्रदान करते हैं। जैव विकास की क्रिया को आप लोग विकास जब पढ़ेंगे तो उसमें समझ आएगा कि सबसे पहले कैसे मानव की उत्पत्ति हुई, बहुत लंबे चरण के बाद मानव को, मानव की उत्पत्ति हुई, कहीं ना कहीं वेरिएशन की वजह से होते हैं, है ना। आ, तीसरा होता है Crossing over और इसकी आवृत्ति के आधार पर जीन मैपिंग और गुणसूत्र मैप भी तैयार हो जाए कि दो जीन के बीच की दूरी कितनी होगी। अगर उनके बीच Crossing over ज़्यादा है, दूरी ज़्यादा है तो Crossing over होने की संभावना भी अधिक होगी, और कम है तो कम ही होगी Crossing over जो है। ठीक है, तीसरा जो है, है ना, इसकी मदद से कृत्रिम प्रजनन द्वारा अधिक से अधिक उपयोगी हम लोग नस्ल तैयार कर सकते हैं, है ना। और इसकी सहायता से पीढ़ी दर पीढ़ी नवनिर्मित मतलब अच्छा खासा क्या नए चीज़ हम लोग प्रदान करते थे, नई नस्ल जैसे पौधे में हम लोग ब्रीड करवा सकते हैं इसके जीन को फेरबदल करके। ठीक है, तो यही था Crossing over और इसके महत्व जो है, इसके महत्व कभी कभार पूछ दिया जाता है तो उसको याद रखना है। ठीक है, आ, वीडियो अच्छी लगी तो लाइक शेयर और सब्सक्राइब करना ना भूलिए। Thank you.